हेलो दोस्तों, welcome to pattayat pizix channel. आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि आज हम कुछ प्रैक्टिकल सीखेंगे। जिस तरह आप देख रहे हैं मेरे सामने एक आपका देख सकते हैं, ये जो आपका बैटरी है और उसके साथ एक transformer है, उसके साथ एलईडी। ये बैटरी से कनेक्शन करके हम आज सीखेंगे कैसे अपने जो बाइक से निकला है बैटरी, ये बैटरी को कैसे हम अपने घर में फिट करेंगे और ये एलईडी को कैसे जलाएंगे, ये सारे सेटिंग हम सीखेंगे। ये सारे वीडियो आप देखने के लिए पूरा वीडियो देखिए। उसके साथ वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए ये जो तरीका है बहुत ही सिंपल तरीका है, क्योंकि आपका पास ये जो चीज़ कुछ चीज़ खरीदना है और उसके साथ कुछ चीज़ आप घर में मिल जाएगी। मेरे पास कुछ चीज़ था और कुछ बैटरी जो है मेरे पास था, और ये जो transformer है देख रहे हैं वो transformer है, ये transformer को मैंने ख़रीदा और उसके साथ ये डायोड ख़रीदा है और उसके साथ ये एलईडी ख़रीदा है और सारे चीज़ हम घर से ठीक किया है और घर और सारे चीज़ हम घर से तैयार किया है। देखिए ये जो सेटिंग है, ये जो आपका जो सेटअप मैं सेट करूँगा आज आज के लिए ये कुछ अलग है। मेरे चैनल में ये पहली बार आ रहा है। आपको ये वीडियो जो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और ये कैसे आप सेट करेंगे ये सारे मैं डिटेल बताऊंगा। उसके साथ आप मेरे पास क्या क्या चीज़ है देखिए, मेरे पास पहले जो ये देख रहे हैं ये एक बैटरी है। ये बैटरी मेरे को मिला है फ्री में। फ्री यानी मेरे पास एक बाइक है, वो बाइक से निकला है। बाइक में दूसरा एक बैटरी लगा है क्योंकि जो बैटरी था वो बैटरी से नहीं हुआ, क्योंकि जो सेल्फ स्टार्टिंग है वो नहीं नहीं चल रहा है। ये बैटरी ये बैटरी का कैपेसिटी है, जो आउटपुट है बारह वोल्ट है, यानी बारह पॉइंट फोर वोल्ट है। और उसके साथ मेरे पास एक transformer है, ये transformer मैंने ख़रीदा है, दुकान से ख़रीदा है। और ये transformer आप भी कम दाम से खरीद सकते हैं। और ये मैं ज़्यादा बड़ा ख़रीदा है क्योंकि फोर एम्पियर है, और ये फोर एम्पियर हो गए तो ज़्यादा जल्दी ये चार्जिंग होगा, इसलिए मैं थोड़ा बड़ा ख़रीदे। आप इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं, ऑफलाइन भी खरीद सकते हैं। आप देखेंगे बा मैं ट्वेल्व जीरो ट्वेल्व का जो transformer है वही transformer खरीदना है, और उसके साथ आपका जो एम्पियर है फोर एम्पियर खरीदना है, और उससे नीचे भी खरीद सकते हैं। नीचे खरीदेंगे तो ये चार्जिंग थोड़ा स्लो होंगे, और ज़्यादा एम्पियर खरीदेंगे तो इसका दाम ज़्यादा होगा। ये दाम है, इसका दाम है आपका जो साढ़े चार सौ रुपया। और उस साथ मेरे को एयर एक चीज़ मिला है जो आपका एलईडी है। ये एलईडी को हम कनेक्शन करेंगे और उसके साथ इसे जलाएंगे। और और एक चीज़ मेरे को लाना है, ये जो बीस रुपया वाला, ये मेरे को मिला है डायोड। ये फोर एम्पियर का डायोड है, यानी आ, मेरा जो transformer है ये फोर एम्पियर का है, उससे ज़्यादा मैं ख़रीदा हूँ। ये फाइव एम्पियर का डायोड है, ये डायोड को मैं कनेक्शन करूँगा। कैसे कनेक्शन करूँगा सारे डिटेल आप बताऊँगा, आप थोड़ा वेट कीजिए और पूरा वीडियो देखिए। और उसके बाद ये सारे चीज़ जाने के बाद आपके पास कुछ वायर होगा। ये देखिए मेरे पास ये वायर है, ये वायर मैंने घर से लाया हूँ और कुछ खरीदना नहीं, मेरे पास था ये वायर। ये वायर मैं कनेक्शन करूँगा, कैसे कनेक्शन करूँगा देखूँगा। उसके बाद मेरे पास एक देखिए जो मल्टीमीटर है, ये मल्टीमीटर मेरे पहले था, ये मल्टीमीटर मल्टीमीटर आपको ज़रूरत नहीं है, आप होगा तो आप इसे टेस्ट कर सकते हैं। ये मल्टीमीटर आपको डेढ़ सौ रुपया में मिल जाएगा। ये सारे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहें तो डायरेक्ट वहाँ पर क्लिक करके आप इसे खरीद सकते हैं। और उसके बाद आपके पास एक, और उसके बाद मेरे पास एक जो सोल्डरिंग आयरन है, ये आयरन मेरे को सोल्डरिंग करने हेल्प करूँगा। ये सोल्डरिंग आयरन आपको ज़रूरत नहीं है, आप इसे हाथ में कनेक्शन कर सकते हैं और उसे ज़्यादा कनेक्टिविटी के लिए ये सोल्डरिंग आप कर सकते हैं। मैं सोल्डरिंग कर दूंगा क्योंकि मेरा कुछ लूज नहीं होना चाहिए। और उसके साथ तो सोल्डरिंग जो वायर मिलता है वही वायर है, और उसके साथ एक जो पेस्ट मिलता है ये पेस्ट मेरे पास है। ये सारे चीज़ हमको ज़रूरत है। और एक चीज़ मैंने तैयार किया है, ये जो आप वुडन पीस देख रहे हैं, ये पीस में मैं फिट करूँगा ये सारे को। देखिए मैं किस तरह सेट करता हूँ, आप देखिए मैं किस तरह सेट करूँगा आपको देखता हूँ। देखिए मैं ये जो आपका बैटरी है, ये बैटरी को मैंने इस तरह मैं फिट करूँगा। ये हो गया मेरा जो ये वुडन पर ये जो अब इस तरह फिट हो गया। और उसके बाद मैं transformer को इस तरह मैं फिट करूँगा। transformer देख सकते हैं इस तरह मैं फिट करूँगा, क्योंकि यहाँ पर लिखा है, देख सकते हैं आपको यहाँ पर लिखा है टू थर्टी वोल्ट, यहाँ पर लिखा है ट्वेल्व वोल्ट, यानी ये आउटपुट है, ये इनपुट है। ये दोनों साइड इनपुट लगाऊंगा, ये दोनों साइड आउटपुट लगाऊंगा और इसे हम इस तरह फिट कर देंगे। हो गया। ये तरह फिट करने के बाद हम क्या करेंगे, जो डायोड है ये डायोड को पहले सेट करूंगा। डायोड किस तरह सेट करना है आप देख सकते हैं, ये जो दाग देख रहे हैं, देखिए इस तरह आप देख सकते हैं, ये जो दाग रखे ये कनेक्शन, ये एक तरह वन वे स्विच है, ये, ये डायोड एक कनेक्शन है, वन वे स्विच, माने एक तरफ करंट जाएंगे और दूसरा तरफ नहीं करंट आएंगे। इस तरह ये कैसे कनेक्शन है तो मैं कर देता हूँ आपको देख के। इसे मैं खोल देता हूँ इस तरह। देखिए ये चार डायोड मेरे को मिला है और मैंने ये बीस रुपया में लाया हूँ, आप ये भी इसे खरीद सकते हैं। देखिए कुछ नहीं करना, सिर्फ आप देखना ये जो कलर है ये देखिए इस तरह सही तरह देखिए आप इसे, ये देखिए आपको जो दिख रहा है ये जो रंग है, ये जो वाइट तरह मार्किंग है, इसे आप पकड़ देना, इस तरह पकड़ना और इसे इस तरह घुमा देना। ये कनेक्शन हो गया, एक साइड कनेक्शन हो गया, हो गया। दूसरा भी एक तरह आप लेना, दूसरा साइड आप इस तरह लेना और जो ब्लैक साइड है, ये जो ब्लैक साइड है, ये ब्लैक साइड को कनेक्शन कर देना, इस तरह घुमा देना और ये कनेक्ट, कनेक्ट ना हाथ में कर देंगे। ये आपको सोल्डरिंग ज़रूरत है तो जल्दी सोल्डरिंग करेंगे, नहीं तो आप ज़रूरत नहीं तो इसे सोल्डरिंग नहीं करेंगे। और हो गया दूसरे दोनों साइड में आप कनेक्शन होगा। उसके बाद आप कनेक्शन जो होगा मैं दिखाता हूँ, थोड़ा टाइट करना, इसे प्लायर होगा तो आप टाइट कर देंगे। और उसके बाद ये आप जिस तरह ये कनेक्शन कर सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह भी कनेक्शन करते हैं, किस तरह भी आप कनेक्शन करें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं। देखिए मैं कनेक्शन कर देता हूँ और उसके बाद ये साइड भी कनेक्शन कर देता हूँ।
देखिए मैं प्लाई ला के इसे थोड़ा टाइट कर दूंगा, क्योंकि ये टाइट होना ज़रूरत है, लूज होगा तो आपका थोड़ा दिक्कत हो सकती है। ये हो गया हमारा रेक्टिफायर, यानी ये जो आपका एसी को डीसी करेंगे, ये जो डायोड है आपको एसी को डीसी करेंगे। देखिए दो साइड आप देखिए, ये साइड आप देख रहे हैं, ये साइड और ये साइड, ये दोनों साइड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये साइड दोनों आउटपुट है और ये साइड दोनों इनपुट है, देख सकते हैं ये दोनों साइड इनपुट है, देख सकते हैं। पहले ये दोनों साइड, ये जो दोनों साइड है इनपुट है, और ये जो वाइट कलर है यहाँ पर ये साइड है आउटपुट और ये दोनों ब्लैक साइड है वो आउटपुट। ये आउटपुट आप यानी जो एलईडी है, एलईडी यहाँ पर कनेक्शन हो गए, हो गया। ये, ये दोनों साइड transformer में कनेक्शन हो गया, ये दोनों साइड। अभी याद आया नहीं आया था? देखिए ये इमेज को सही तरह देखिए, देखिए सही तरह देखिए, ये जो देख रहा है, ये जो कलर है, ये साइड आपका आउटपुट है, ये इस साइड पे आउटपुट है। देखिए ये ब्लैक साइड दोनों साइड है, ये आउटपुट है, और ये दोनों साइड इनपुट है, ये जो साइड और ये साइड इनपुट है। यहाँ पर आप दोनों लग देंगे, आपको transformer में डायरेक्ट कनेक्शन होगा, ये दोनों साइड आपको एलईडी पर कनेक्शन होगा। हो गया, अभी ये सेटिंग हो गया। यहाँ पर मैं कनेक्शन करूँगा और उसके बाद मैं पहले तो अभी मैं टेस्ट करूँगा अपने मल्टीमीटर में जो मेरे पास जो बैटरी है, ये बैटरी में कितने चार्ज आ रहा है, यानी आउटपुट कितना वोल्टेज है, इसे हम टेस्ट करूँगा। उसके बाद ही मैं आपको सारे फिटिंग बताऊँगा। देखिए मैं इसे ट्वेंटी वोल्ट में रखूँगा क्योंकि ट्वेल्व वोल्ट हो। ये देखिए मेरा ट्वेंटी वोल्ट है, मल्टीमीटर है, ये भी लिखा है यानी वोल्ट है, और उसके यहाँ पर जो भी लिखा है ये है एसी का है, ये है डीसी का है। तो मैं ट्वेंटी वोल्ट रखूँगा। ट्वेंटी वोल्ट रखने के बाद हम टेस्ट करेंगे। ये भी लेफ्ट राइट है, आप देख सकते हैं। ये जो रेड वाला है ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। मगर इसे मैं लेफ्ट साइड ये पॉजिटिव है, ये देखिए मल्टीमीटर को थोड़ा देखिए अभी दिख रहा है। तो इसे मैं टेस्ट करूँगा। टेस्ट करने के बाद देखूँगा कितना वोल्ट आ रहा है। देखिए मेरा ये बारह पॉइंट फोर सेवन वोल्ट है, फोर एट वोल्ट है, आप देख सकते हैं, आपको दिखाई दे रहा है। अभी देखिए ये देख रहे हैं बारह पॉइंट थ्री एट वोल्ट, यानी इतना वोल्ट मेरे को ये जो बैटरी है निकल रहा है। और ये बारह वोल्ट में मैं सेट करूंगा अपने transformer, इस तरह बारह वोल्ट आना चाहिए। और उसके बाद ही ये सारे सेटिंग बताऊंगा। Transformer में भी लाइन कनेक्शन करके मैं चेक करता हूँ कितना वोल्ट आ रहा है। तो अभी मैंने कनेक्शन कर दिया, यहाँ पर करंट भी दे दिया, देख सकते हैं। ये जो आपका, ये आपका साइड है, आपका इनपुट साइड है, मैंने इनपुट साइड में करंट दे दिया और उसके साथ आउटपुट साइड में टेस्ट करूँगा कि कितना वोल्ट आ रहा है। ये देखिए मेरा इनपुट साइड में मैं टेस्ट करूँगा पहले मल्टीमीटर लेके, और उसके बाद ही आउटपुट में साइड में टेस्ट करूँगा। पहले इनपुट साइड टेस्ट करने के लिए मैं ये दो सौ वोल्ट में रखूँगा, दो सौ तीस वोल्ट है इनपुट, यानी मैं सात सौ पचास भी रख सकता हूँ। देख सकते हैं ये मल्टीमीटर, ये मल्टीमीटर को मैं सात सौ पचास भी रख सकता हूँ और दूसरे भी रख सकता हूँ। दूसरे रखूँगा तो और मेरा यहाँ पर कितना वोल्ट आ रहा है मेरे गांव में, ये चेक करके हम रखना है। पहले ज़्यादा रखने तो अच्छा होगा, क्यों कम रखेंगे तो दिक्कत हो सकती है। देखिए मेरा मल्टीमीटर में आप चेक कर सकते हैं कितना आ रहा है, आप देख सकते हैं दो सौ तेरह, दो सौ चौदह पंद्रह सोलह इस तरह आ रहा है, दो सौ तेरह आ रहा है, यानी टू फोर्टीन वोल्ट आ रहा है इनपुट। आउटपुट कितना है, आउटपुट आप देख सकते हैं ये दोनों साइड आउटपुट है। तो अभी देखिए मैं अपने मल्टीमीटर को ऑन किया, मल्टीमीटर को सेट किया मैंने 200 वोल्ट में। ये जो एसी है वोल्ट सिंबल, एसी सिंबल में रखा हूँ क्योंकि 200 वोल्ट होगा तो ये टेस्ट सही होगा। देखिए मेरे एक साइड में ये कनेक्शन कर रहा हूँ और जो transformer है ये इनपुट transformer का आउटपुट है, ये आउटपुट है, ये मैंने दोनों साइड कनेक्शन किया। और ये अभी मेरा आ, देख रहा है तेरह वोल्ट देख रहा है, बारह वोल्ट देख रहा है, इस तरह आपका अप डाउन होना है। ये तो हम टेस्ट करेंगे तो आपको पता चलेगा ये सारे सेटिंग कैसे इस तरह हो रहा है। मैं यहाँ पर कनेक्शन करूँगा, ये ऑलरेडी मैंने कनेक्शन कर दिया और यहाँ पर मैं अपने जो बैटरी को कनेक्शन करूँगा, ये दोनों साइड को मैंने अपने बैटरी पर कनेक्शन करूँगा। देखिए ये हाथ नहीं लगाना है, ये दोनों साइड अपने बैटरी पर कनेक्शन करूँगा, पॉजिटिव नेगेटिव नहीं, ये सारे कनेक्शन है, किंतु डायरेक्टली नहीं। यहाँ ये इस मिडिल में हमको क्या करना है, ये जो डायरेक्ट कनेक्शन करना है, ये जो डायरेक्ट है ये डायरेक्ट कनेक्शन करना है। डायरेक्ट किस तरह कनेक्शन करना है, सिर्फ सिंपल है। ये जो साइड आप देख रहे हैं मैं इसे रख देता हूँ और इसे अनप्लग कर देता हूँ। और देखिए डायरेक्ट जो ये साइड है, ये साइड आपको पॉजिटिव साइड रखना है, ये साइड आपको बैटरी में पॉजिटिव साइड रखना है और ये जो साइड ब्लैक साइड है आपको या ये साइड को आपको बैटरी में नेगेटिव साइड रखना है। इस तरह आप सेट कीजिए, देख सकते हैं ये जो वाइट कलर वाला है एक साइड में और सिंबल दिया है, ये साइड आपको पॉजिटिव साइड रखना है बैटरी में, ठीक है। तो अभी मेरा कनेक्शन हो गया, देख सकते हैं ये जो आपका इनपुट है और ये आउटपुट है। आउटपुट यानी ये दोनों बैटरी में कनेक्शन होगा। ये जो आप बैटरी में देखेंगे ये साइड आप नेगेटिव है और ये साइड पॉजिटिव है, ये यहाँ पर यहाँ पर कनेक्शन होगा, ये बैटरी चार्ज होगा। और एलईडी के लिए यहाँ से और दो कनेक्शन लेंगे और दो कनेक्शन को जो एलईडी में कनेक्ट करेंगे। ये सारे सेटिंग में मैं बताता हूँ, आप देख सकते हैं, ये समझ सकते हैं किस तरह सेटिंग हुआ। ये डायरेक्ट कनेक्शन भी समझ दिया हमने और ये हम यहाँ पर लगा देंगे। ये जो वुडन है ये वुडन पर हम इस तरह फिट कर दूंगा और फिट करूँगा तो मेरा डायट सही तरह एडजस्ट हो जाएगा। तो अभी देखिए मेरा कनेक्शन कंप्लीट हो गया। किस तरह मैंने कनेक्शन किया आप देख सकते हैं। इसे कनेक्शन करने के लिए मेरे को थोड़ा टाइम लगा, इसलिए मैं वीडियो को थोड़ा स्किप कर दिया। और इसे वीडियो को आप देखिए किस तरह मैंने कनेक्शन किया, आपको पहले देख देता हूँ, उसके बाद लास्ट में टेस्टिंग करूँगा और उसे देखूँगा। देखिए पहले तो ये देखिए ये जो वायर लगा है, ये रेड वाला वायर, ये वायर आपको इनपुट में लगा है। देखिए ये दोनों साइड, ये दोनों साइड इनपुट है और उसके बाद जो आउटपुट है ये transformer का, ये transformer में आउटपुट आप देख सकते हैं ये डायोड में आप रेक्टिफायर हो गया और ये डीसी में कन्वर्ट होकर अपने जो बैटरी है ये बैटरी दोनों पॉइंट में लेफ्ट राइट यानी पॉजिटिव एंड नेगेटिव साइड में लगाएंगे। याद रखिए पॉजिटिव नेगेटिव सही तरह लगाना, नहीं तो आपको दिक्कत हो गई। इसके बाद जो आउटपुट होगा अपने एलईडी के लिए, ये जो वायर निकला है ये वायर अपने एलईडी पर लगाएंगे। देख सकते हैं ये भी पॉजिटिव नेगेटिव है, इस तरह आप कनेक्शन करेंगे। ये सारा था अपने प्रोसेस। तो ये प्रोसेस को हम चार्ज करेंगे और उसके बाद आपको दिखाई देंगे।
तो देखता हूँ चार्जिंग में टेस्टिंग करो पहली बार तो कैसे अपने रिएक्शन होता है, अपने कुछ भी रिएक्शन नहीं तो होगा, फिर भी कुछ गड़बड़ होगा तो ये रिएक्शन दिखाई दे। देख सकते हमने ये चार्जिंग लगा दिया और अभी मेरा ये कंप्लीट हो गया। देख सकते अभी मेरा चार्जिंग हो रहा है, यानी मेरे बैटरी अभी चार्जिंग हो रहा है। और चार्जिंग होने के बाद हम लोग क्या करेंगे और उसे अपने एलईडी में कनेक्शन भी कर सकते हैं। मैं देखता हूँ एलईडी कनेक्शन होता है नहीं, ये तो अपने बैटरी में चार्ज होगा तो ये चार्ज ऑटोमेटिक कनेक्शन होगा। आप देख सकते हैं मैं एलईडी को कनेक्शन करता हूँ और एलईडी देखिए ये भी लेफ्ट राइट है, ब्लैक और वाइट, ब्लैक और रेड है। ये रेड ब्लैक आप सही तरह से कनेक्शन करेंगे क्योंकि ब्लैक और रेड ये कनेक्शन होना चाहिए, नहीं तो ये एलईडी नहीं जलेंगे। देख सकते हैं मेरा एलईडी अभी रनिंग हो रहा है, यानी चार्जिंग होके ये जल रहा है। इस तरह अपने घर में ये बैटरी आप कनेक्शन कर सकते हैं। देख सकते हैं ये एलईडी हमारा जल रहा है। देख सकते हैं ये एलईडी हमारा जल रहा है। अभी मेरा एलईडी किस तरह लाइटिंग दे रहा है देख सकते हैं। बैटरी में कनेक्शन कर रहा हूँ और बैटरी भी रिचार्ज हो रहा है, यानी अपने बैटरी जो है रिचार्ज हो रहा है। देख सकते हैं ये एलईडी मेरा अभी रनिंग हो रहा है, यानी जल रहा है। इस तरह आप सेटिंग कर सकते हैं अपने घर में। और जो पुरानी बैटरी है ये पुरानी बैटरी को आप यूज कर सकते हैं। आप भी इसी तरह वीडियो के लिए हमारा वीडियो को लाइक कीजिए और उसके साथ हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, thank you.